आज की बड़ी खबर आज शाम तक चंद्रबाबु नाइडू दे सकते हैं इस्तिफा अभी अभी एक बड़ी खबर सामने आ रही है जिसमें चंद्रबाबु नाइडू आज शाम छे बजे राजेपाल से बिलकर अपने पत से स्तिफा देंगे हाला कि लोग सभा चुनाओं के दरान चंद्रबाबु नाइडू काफी एक्टिव दिखे कभी अखिलिश यादों के साथ तो कभी ममता दिदी के साथ नजर आते रहे वही चुनावी रुजानों के बाद आज अपने पत से शाम तक स्तिफा दे सकते हैं वहा आजस्थान में कारेकरताओं ने मनाया जश्त देश में आज लोग सभा चुनाओं 2019 की मदगना चल रही है अभी तक राप्त रुजानों के आधार पर देश में एक बार फिर से मोधी सरकार बंती दिखाई दे रही है देश की 542 सीटों की मदगना में अभी तक भाजपाने 345 सीटों पर से ज्यादा बढ़त बंती दिख रही है जबकि गॉंगे स्पाटी 86 सीटों पर आगे चल रहे इसके आलावा 111 सीट पर अन्य दलों ने पकड़ बना रखी है शुरुवाती रुजहनों की आधार पर भाजपा कारेकरता में खुशी का लहर दोर रहा है कई जगह कारेकरताओंने जर्शन भी मनाना शुरू कर दिया है इसके आलावा दिल्ली में भाजपा का loaded पर जर्शन की तयारिया शुरू कर दी गई है इन सब की पिछ राजस्थान की राजधानी चैपूर में भाजपा कारेले के बाहर कारेकरताओं ने जश्न मनाना शुरू कर दिया है कारेकरताओं ने ढोल नगाडे पर नाचते हुए अपने खुशी का इजहार कर रहे है नतीजे से पहले ही भाजपा ने मंगाया साथ किलो का लटव केक लुझानों को देखकर भाजपा जश्न मनाने की तयारी में जुट गई है लोग सबह चुनाओं की नतीज़े से पहले ही बीजेपी ने अपनी जीत मान ली है धरसल दिली बेज़ेपी ने एक साथ किलो का लट्टू केक ओडर किया है जिसे नतीजे के बाद शाम को जशने के तौर पर काटा जाएगा इस केक के अलावा चार पांच किलो के नौ केक बीज़ेपी के केंद्रे कायले में काटने के लिए ओडर किये गए हैं खबर ये भी है कि मोदी आज शाम पार्टी मुख्यले में जाएंगे जहां 25,000 भाजपा की कारेकर्टा मौजूद रहेगी। मौजूदा समय में एंडिये सबसे बड़ी पार्टी नजर आ रही है एक्जिट पोल के मुदाबिक बीजेपी नीद एंडिये को 349 से 365 सीट मिल सक की आप डाउंनोड करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब पर दिने वाद।